नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Ravinder Singh the helping hands पर। आज हम दिल्ली पुलिस का 6 दिसंबर 2017 को होने वाला जो एग्ज़ाम हुआ था हमारा, उसके 15 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। 2nd Shift का वो पेपर था जिसके क्वेश्चंस अब मेरे पास अवेलेबल हैं। तो अब देखते हैं दोस्तों वो क्वेश्चंस हम कैसे सॉल्व करेंगे और कंसेप्ट से लेकर छोटी-छोटी ट्रिक्स, जहां देखो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम अपनी अप्रोच रखेंगे। हमें पता है कि कंसेप्ट से वो क्वेश्चन हो ही जाएगा, लेकिन हम डाटा किस कैसा है, डाटा के अकॉर्डिंग अपनी अप्रोच जो है वो हम सेट करेंगे या अपनी अप्रोच रखेंगे। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों अपने पहले क्वेश्चन की तरफ, जो कहता है कि सी, डी और E together can complete a work in 12 days. कोई तीन लोग हैं दोस्तों, सी, डी और ई, वो तीनों मिलकर किसी काम को 12 दिन में ख़त्म कर देते हैं। आगे कहता है कि जो एफिशिएंसी ऑफ सी है वो डी के दो गुनी है, ट्वाइस ऑफ डी है, एंड एफिशिएंसी ऑफ ई जो है वो डी के थ्राइस है। यानी कि अगर मैं कहूँ कि सी, डी और ई तीन लोग हैं और ये तीनों मिलकर काम करते हैं, काम कर रहे हैं, तो इन्होंने कहा कि जी 12 दिन में काम खत्म हो जाएगा। उसने एफिशिएंसी की बात की है। एफिशिएंसी में कहा है कि जो सी की एफिशिएंसी है वो डी की एफिशिएंसी दुगनी है। भाई अगर डी की एफिशिएंसी एक होगी तो भाई सीधी सी बात है सी जो है उसकी एफिशिएंसी दुगनी होगी। यही तो वो कह रहा है कि यदि अगर ई एक बर्फी खाता है, सो माफ कीजिएगा, अगर डी एक बर्फी खाता है तो सी जो है वो दो बर्फी खाएगा। आगे बढ़कर कहता है कि भाई जो ई की एफिशिएंसी है वो डी के थ्राइस है, अगर डी की एक है तो इसकी तीन होगी कि नहीं होगी। वही वाली बात है कि अगर डी एक बर्फी खाता है तो ई भैया उसकी तीन गुनी बर्फी खाता है। तो इसी प्रकार हमें एफिशिएंसीज पता लग गई। एफिशिएंसी का जोड़ लगाओगे तो बनेगा 6। तो आपको पता होगा जो टोटल वर्क का फॉर्मूला होता है वो होता है एफिशिएंसी इनटू टाइम। तो टोटल वर्क यहां से मेरे पास कितना आ जाएगा, 12 गुणा में 6, ये हो गया मेरे पास टोटल वर्क, बारह छक्के बहत्तर, बहत्तर यूनिट्स हो गया टोटल काम। अब उसने पूछा है कि ई कितने दिन में काम कर लेगा अकेला, तो अकेला number of days E will take, number of days E will take, by total काम 72 है, ई की एफिशिएंसी जो है वो 3 है दोस्तों, तो ई जो है 24 दिन में वो काम कंप्लीट करेगा। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी दोस्तों। यहां पर एफिशिएंसी और टोटल वर्क का रिलेशन जो है वही हमें टाइम बताएगा दोस्तों। एफिशिएंसी, टोटल वर्क और टाइम, ये तीनों का जो रिलेशन होता है ये होता है आपका टाइम एंड वर्क वाले चैप्टर से एक फॉर्मूला बनता है कि टोटल वर्क जो होता है वो एफिशिएंसी और टाइम का गुणा होता है। हमसे पूछा था कि ई कितनी देर में काम करेगा, तो जी ए 24 दिन में काम करेगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर जो कुछ इस प्रकार है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर जो कुछ इस प्रकार है। कहता है कि x और y जो है इवन नंबर हैं, तो बताओ इनमें से कौन सा नंबर जो है वो ऑड है। अब इवन नंबर हमें पता है दोस्तों जो टू की मल्टीपल होती है, टू से डिविजिबल होती है, तो अपनी मर्जी से मैं कुछ भी x और y जो है लेट कर लेता हूँ, कुछ भी इवन नंबर लेट कर लो। भाई मैंने x को टू मान लिया, y को चार मान लिया। अब उसने कहा है कि कौन सी चारों में से एक ऑड नंबर है, कौन सा नंबर जो है वो ऑड नंबर है। तो देखिए दोस्तों एक एक करके ट्राई कर लेते हैं, इतना समय पेपर में नहीं होगा, तो क्यों ना एक बात समझी जाए कि ऑड नंबर क्या होता है। भाई ऑड नंबर वो होता है जो किसी इवन नंबर से अगर डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर में हमेशा एक बचता है। यहाँ कोई रिमाइंडर में वन नहीं है, यहाँ कोई वन नहीं है, यहाँ कोई वन नहीं है, वन यहाँ पर है, यानी कि ऑप्शन ए मेरा करेक्ट है। ये तो हुआ ऑप्शन से चलने का तरीका। और अगर इसे सॉल्व किया जाए तो भाई x की वैल्यू आपके पास है, चार की वैल्यू आपके पास है। पहले को सॉल्व किया जाए तो दो चौके आठ और एक नौ, दूसरे को सॉल्व किया जाए तो दो प्लस चार छः, छः और आठ चौदह, दूसरे को सॉल्व किया जाए तो भाई छः और दो आठ, तीसरे को सॉल्व किया जाए तो भाई तीन दूनी छः, छः और चार दस। ये तीनों संख्या जो है वो इवन नंबर है, बचती हमारे पास एक संख्या है दैट इज नाइन, तो यही हमारा करेक्ट ऑप्शन है, that is x plus y, sorry माफ कीजिएगा, x into y plus one is our odd number. Thank you. Let us move to the next question which says, so now third question जो कहता है वो कहता है कि how many times the digit one appear in the first whole numbers, hundred whole numbers. तो जो सौ शुरुआती होल नंबर्स हैं, होल नंबर्स का मतलब क्या है कि डेसिमल नहीं आना चाहिए कहीं पर भी। पूछा है कि डिजिट एक कितनी बार रिपीट होगा, तो अगर मैं, क्योंकि जीरो तो का कोई मान नहीं होता, अगर मैं एक से लेकर दस तक देखूं तो एक डिजिट कितनी बार आ रहा है, एक एक बार आ रहा है टेन में, यानी कि दो बार आ रहा है। और अगर ग्यारह से बीस तक देखूं तो भाई दो बार तो यहां पर आ रहा है, फिर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, तो दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, यानी कि दस बार इधर आ रहा है। अब इक्कीस से लेकर सौ तक लिखा जाए तो कितनी बार आता है, तो देखिए इक्कीस, इकतीस, इकतालीस, इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी और इक्यानवे और सौ। तो यहाँ कितनी बार आ रहा है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, और नौ बार यहाँ पर आ रहा है। तो कुल मिला के कितना हुआ, दो और दस, बारह, बारह और नौ, इक्कीस। तो right option will be twenty one, यानी कि आपका जो वन डिजिट है वो इक्कीस बार रिपीट होगा एक से लेकर सौ तक की गिनती में। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर जो कुछ इस प्रकार है।
फोर्थ क्वेश्चन इस प्रकार है, कहता है कि what is the value of 0.7 का स्क्वायर एंड 0.07 का स्क्वायर। कल भी हमने एक बात सीखी थी या पहले भी सीखा कि स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट करें तो सेवन का स्क्वायर जो है फोर्टी नाइन बनता है और पॉइंट के बाद एक प्लेस है तो यानी जो भी आंसर होगा पॉइंट के बाद दो प्लेस पर जो आंसर होगा, यानी इस प्रकार से अगर इसका स्क्वायर किया जाए तो it will be zero point four nine. इसी प्रकार से इसका भी स्क्वायर किया जाए तो it will be zero point zero zero four nine. हमसे क्वेश्चन में बोला दोनों का सम, दोनों को ऐड कर देंगे भैया, दोनों को ऐड किया यदि तो जीरो जीरो फोर नाइन, तो it will be zero point four nine four nine. ये हमारा करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। पॉइंट के बाद अगर यदि एक प्लेस है तो इसका स्क्वायर किया जाए तो पॉइंट के बाद दो प्लेस होंगी, अगर पॉइंट के बाद दो प्लेसेस का स्क्वायर किया जाए तो पॉइंट के बाद चार प्लेस होगी। ये बहुत छोटी सी बेसिक सी बात है। सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है। अगर आप इसको और इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि पॉइंट सेवन है, पॉइंट हटा तो नीचे दस होगा, इसका स्क्वायर किया जाए तो it will be forty nine और यहाँ नीचे सौ, तो जितना जीरो नीचे उतने बाद पॉइंट, यानी कि दो प्लेस बाद पॉइंट, यही हमने यहाँ पर किया है। सिमिलर यहाँ पर दो प्लेस हैं तो पॉइंट हटेगा तो नीचे हंड्रेड और हंड्रेड का स्क्वायर टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन को टेन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो it will be point will, point will be after four places या फोर डिजिट्स। I hope आपको ये बात समझ में आएगी दोस्तों। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर जो कहता है कि how many positive factors of two thousand are there. दो हज़ार के कितने जो है धनात्मक जो है फैक्टर्स पूछे गए हैं। पॉजिटिव का मतलब धनात्मक होता है हिंदी में दोस्तों। फैक्टर्स समझने से पहले मैं एक चीज समझाना चाहता हूँ। Let us suppose हमारे पास कोई एक नंबर है ट्वेल्व, मैं इससे पूछूं कि भाई इसका फैक्टर क्या बनेगा, तो उसका फैक्टर जो होगा वो ये वन की टेबल में भी आता होगा, ये टू की टेबल में भी आता होगा, थ्री में भी, फोर में भी, सिक्स में भी और खुद ब खुद ट्वेल्व में भी, यानी कि ये इसके फैक्टर्स हैं। लेकिन अब वन तो सभी का फैक्टर होता है तो हम इसे काउंट करते भी नहीं है जनरली, बट अगर हम इससे पूछा जाए, हमें इसका फैक्टर निकाला जाए तो इसका फैक्टर कैसे बनेगा, two six are twelve, two three are and three are, यानी कि हम यहाँ से कह सकते हैं कि ट्वेल्व जो है भैया वो टू का स्क्वायर इन टू में थ्री की पावर वन, यानी कि हमें इतने फैक्टर्स लेने हैं कि जिसकी और छोटी पावर ना की जा सके। तो दो की पावर दो और तीन की पावर एक। अब हमें जानना है कि यहाँ टोटल फैक्टर्स कितने बनेंगे, तो हम क्या करना है, अपनी मर्जी से यहाँ पर एक ऐड कर देना है, अपनी मर्जी से यहाँ एक ऐड कर देना। अब देखना है कि पावर कितनी आई है, यहाँ पर आई है तीन, यहाँ पर आई है दो, तो टोटल फैक्टर बनेंगे कितने भैया, छह। और आप गिन सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छह, छह ही फैक्टर बन रहे हैं। तो ये एक तरीका होता है फैक्टर्स काउंट करने का। इसी प्रकार से अब हम टू थाउजेंड के फैक्टर्स जो हैं देखेंगे कैसे निकालेंगे।
हमसे क्वेश्चन में बोला है कि पॉजिटिव फैक्टर्स जो हैं वो 2000 के निकालने हैं। तो एक तरीका मैंने अभी बताया आपको कि भाई 2000 के फैक्टर्स ऐसे निकाल लो तो बहुत बड़ा मेथड बन जाएगा। फैक्टर्स कर लेते हैं हम 2000 के, क्यों ना। यदि 2000 के फैक्टर्स किए जाए हमारे पास तो पहले 1000, फिर अगेन ये 2 से जाएगा तो इट विल बी 500, अगेन 2 से जाएगा तो इट विल बी 250, इसे अगेन 2 से करेंगे तो इट विल बी 125, अब इसे 5 से करेंगे इट विल बी 25, इसे फिर 5 से करेंगे इट विल बी 5, and again it will be done by 5। तो यहाँ पर मुझे समझ में आ रहा है कि भाई जो 2000 है उसको मैं कैसे लिख सकता हूँ। 2 कितनी बार रिपीट हो रहा है, 1 2 3 4, यानी 2 जो है वो 4 बार रिपीट हो रहा है और 5 जो है वो 3 बार रिपीट हो रहा है। तो मैंने कहा कि भैया अपनी मर्जी से एक एक ऐड करना है फैक्टर्स जानने के लिए कि फैक्टर्स हैं कितने। तो यहाँ एक ऐड किया पावर में, यहाँ एक ऐड करा, तो यहाँ पर मेरे पास बन गया जी 5, यहाँ बन गया जी 4, और इन दोनों को जो भी है उसे मल्टीप्लाई करना, और आपको पता है फाइव फोर जार ट्वेंटी, यानी कि 20 फैक्टर्स जो हैं वो 2000 के बनेंगे। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। पिछले सीरीज में भी एक ऐसा ही क्वेश्चन किया था हम लोगों ने, जहां पर हमने देखा था कि ऊपर ये वाली संख्या थी और नीचे ये वाली थी, बस साइन का डिफरेंस था। अब हमारे पास यहाँ पर a cube plus b cube और a square plus b square minus a b का फॉर्मूला बन रहा है। तो कल हम लोगों ने देखा था कि a cube minus b cube का क्या फॉर्मूला था। आज देख लेते हैं कि भैया a cube plus b cube का क्या फॉर्मूला बनता है। It will be a plus b और यहाँ a square plus b square minus a b, ये फॉर्मूला होता है। तो देखो ए क्यूब बी क्यूब की जगह मैं इसे ऐसे खोल सकता हूँ, इसे मैं ऐसे खोल सकता हूँ। तो मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ इसकी जगह, यहाँ मैं लिख सकता हूँ कि 27 प्लस 23, यहाँ पे 27 का स्क्वायर प्लस 23 का स्क्वायर माइनस 27 और 23। नीचे जो है मेरे पास वो 27 का स्क्वायर प्लस 23 का स्क्वायर माइनस 27 इंटू 23। अब देखिए इतनी ही रकम ऊपर है, इतनी ही रकम नीचे है, तो it will cancel out, straight away it will cancel out. तो हमारे पास जो ऑप्शन बचता है लास्ट में वो इतना एरिया बचता है, that is 27 plus 23 and 50 will be your answer. I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी। आप इसे कॉपी कर सकते हैं, take your time. We shall move to our next question.
तो भाई बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कहता है कि यदि if 40% income of P's income is equal to 75% income of Q's income, then what percent will be Q income to P's income? Tongue twister हो गया ये, इसे हिंदी में समझाता हूं मैं आपको। कहता है भाई यदि 40% पी की इनकम बराबर है क्यू की 75% इनकम के, तो बताओ क्यू की इनकम पी के कितना प्रतिशत होगी। भाई अगर आप लोगों ने जो है फ्रैक्शन पढ़ी है परसेंटेज के अंदर, तो 40% की जो फ्रैक्शन बनती है that is two by five, और 75% की जो फ्रैक्शन बनती है that is three is to four. अब क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, कहता है जो भी इनकम है पी का उसका 40% बराबर है क्यू के 75% इनकम के। यहां से यदि सॉल्व किया जाए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो it will be Q multiplied five three are fifteen and two four are eight. यहां से क्यू उधर मल्टीप्लाई इधर आकर ये डिवाइड हो जाएगा, तो पी बाई क्यू का जो रेशियो बनेगा वो बनेगा फिफ्टीन बाई एट का। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा कि क्यू की इनकम पी का कितना प्रतिशत है। भाई पी जो पंद्रह रुपए कमाता है, क्यू जो आठ रुपए कमाता है। तो हमसे पूछा है कि क्यू की इनकम पी की इनकम की कितने प्रतिशत है, प्रतिशत के लिए सौ होता है, तो आठ बटे पंद्रह होता है। इसे सॉल्व करेंगे दोस्तों तो पाँच तिया पंद्रह, बीस पंजे सौ, तो बीस अट्ठे एक सौ साठ, तो एक सौ साठ बटे तीन। इसे सॉल्व करेंगे तो it will be तीन पंजे पंद्रह, एक बच गया, तीन तिया नौ, एक बच गया, और तीन तिया नौ फिर एक बच गया, तीन तिया नौ, तो ये हो जाएगा तिरपन पॉइंट तैंतीस परसेंट। I hope आपको ये बात समझ में आएगी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर जो कुछ इस प्रकार है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर जो कहता है A and B have money in the ratio of nine is to five. If A gives rupees ten to B then ratio become one is to one. कहता है कि भाई दो लोग हैं ए और बी, जिनके पास जो है रेशियो में अमाउंट है नौ और पाँच। कहता है अगर ए अपने आप को अपना दस रुपया किसी को बी को दे देता है, या मैं ही अपना मतलब मैं और एक कोई लड़का कमल भाई मैं उसे जो है दस रुपये दे दूं, तो हम दोनों के बीच में जो अमाउंट है वो वन इस टू वन के रेशियो में जो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, यानी कि बराबर हो जाएगा। तो भाई मैं हूं रविंदर, एक है हमारे पास कमल। मेरे पास जो अमाउंट है वो नाइन यूनिट है, कमल के पास जो है वो पाँच यूनिट है। भाई एक्स मान लेते हैं दोनों के साथ साथ। अब क्वेश्चन में बोला है कि भाई रविंदर ने अपने दस रुपए जो है वो कमल को दे दिए, तो कमल के मेरे दस रुपए घट गए होंगे तो कमल के पास बढ़ गए होंगे, और इस प्रकार रेशियो जो है वो वन इस टू वन बन गया होगा।
तो अब इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो it will be nine x minus ten is equals to five x plus ten. इसे आप सॉल्व करेंगे तो four x will be equals to twenty और यहाँ से एक्स की वैल्यू जो है वो पाँच आ जाएगी। यदि एक्स की वैल्यू पाँच है तो शुरुआत में उसके पास कितने रुपए रहे होंगे, nine is to five that is forty five rupees, और इसके पास five into five that is twenty five rupees. तो ये हमारे आंसर है दोस्तों। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ था नहीं, अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या निकल कर आता है। टेक योर टाइम। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कहता है कि a retailer deposited some amount in the bank, the rate of interest for first three years will be six percent and for next three years is nine percent per annum. For the period beyond six years the rate of interest is ten percent. Find the principal he deposited. इसमें एक और बात हम जो है कहना चाहेंगे दोस्तों, वो ये है कि एट द एंड ऑफ, यानी कि साल के नौ साल बाद, at the end of nine years जो सिंपल इंटरेस्ट उसे मिला ना दोस्तों, वो है सोलह सौ पचास रुपए। उसमें क्वेश्चन में ये वाली बात भी है जो कि हमें क्वेश्चन में, अ, हमने जो है अभी डाली है, और वो ये कहता है कि भाई प्रिंसिपल अमाउंट फाइंड करना है जबकि सिंपल इंटरेस्ट नौ सालों का सोलह सौ पचास रुपये मिला है। पहले सा, तीन साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट छः परसेंट था, अगले तीन साल के लिए नौ परसेंट था, और फिर छः साल से आगे का जो भी पीरियड होगा भाई, जो, जो भी पीरियड होगा उसमें टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से जो है आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अब हम क्वेश्चन में पढ़कर एक बात पता लगा सकते हैं कि भाई जो टोटल टाइम रहा होगा वो नौ साल का रहा होगा, यानी कि कोई एक्स धन रहा होगा जो कि तीन साल के लिए छह परसेंट पर दिया गया होगा, पहले तीन साल, फिर सिंपल इंटरेस्ट तो हर साल सेम रहता है और प्रिंसिपल भी सेम रहता है, ये फिर अगले तीन साल के लिए जो है नौ परसेंट पर दिया गया होगा, और फिर अगले तीन साल जो है, क्योंकि टोटल तो नौ साल दिया गया भाई, तीन साल छह पर, अगले तीन साल नौ पर, फिर अगले तीन साल पर जो ये पक्का पक्का दस परसेंट पर दिया जाएगा। और इन सभी रूप में आपको जो इंटरेस्ट मिला दोस्तों वो मिला सोलह सौ पचास रुपए का। अब यहां से x फाइंड आउट करना है, तो इसे फाइंड आउट करेंगे तो it will be eighteen x by hundred, इसे सॉल्व करेंगे तो it will be twenty seven x by hundred, इसे सॉल्व करेंगे तो it will be thirty x by hundred. अब इन सबका एलसीएम लेंगे दोस्तों तो हंड्रेड देखिए एलसीएम लेने के बाद यहाँ डिवाइड हो रहा होगा तो मैं स्ट्रेट अवे यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूंगा और इन सबको ऐड कर दूंगा। देखिए भैया तीस और सत्ताईस बनता है सत्तावन, सत्तावन और अठारह बनता है पिचहत्तर बटे में सौ, और यहाँ पर सोलह सौ पचास रुपए। अब इसे सॉल्व करें दोस्तों तो देखिए पिचहत्तर तिया पच्चीस तिया पिचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, तो यहां से जो x की वैल्यू आएगी वो करीबन इतने रुपए के आसपास रही होगी। तो यहाँ से यदि इसे सॉल्व किया जाए दोस्तों तो इट विल बी, आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे फोर जीरो ज़ार जीरो, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ार twenty four, twenty four plus two is twenty six, four one ज़ार four, four plus one is two, sixty six, यानी कि सिक्सटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ जो है वो इसने उसको दिया गया होगा, टोटल अमाउंट जो है उसको मिला होगा। एक बार इसे फिर से जो है कैलकुलेशन चेक कर लेते हैं भाई। तीस प्लस सत्ताईस और सत्तावन, सत्तावन और दस सड़सठ, सड़सठ और आठ पिचहत्तर, तो पचहत्तर एक्स अपॉन में सौ। माफ़ कीजिएगा दोस्तों, एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है, अब इसे हम एक और बार देखेंगे। छोटी सी मिस्टेक हो गई, वो क्या है करेक्ट कर लेते हैं इसको। भाई यहाँ पर सेवेंटी फाइव एक्स और अपॉन में हंड्रेड था, इसे सॉल्व आउट करेंगे तो it will be three x by four. अब इसे सॉल्व करेंगे फॉर एक्स की वैल्यू, तो 1650 गुणा में चार अपॉन में तीन, बस तीन को डिवाइड कराएंगे, सोलह सौ पचास को डिवाइड कराएंगे अगर तीन से तो इट विल बी 550, और 550 की गुणा करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आएगा, बाईस सौ रुपये। तो बाईस सौ रुपये जो उसने अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट जो है डिपॉजिट कराया होगा, उसका उत्तर छियासठ सौ नहीं है दोस्तों, माफ़ कीजिएगा, छोटी सी मिस्टेक हो गई थी, हमने उसे रेक्टिफाई कर लिया है। तीन बटे चार जो था वो हमारे पास सॉल्व करने से आया था, और उसे दूसरी साइड ले जाएंगे तो वो चार बटा तीन हो जाएगा। सोलह सौ पचास को तीन से डिवाइड कराएंगे तो पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास की गुणा चार से तो बाईस सौ रुपये जो है उसने डिपॉजिट किया होगा। आई होप आपको ये बात समझ में आएगी दोस्तों। बढ़ते अपने अगले प्रश्न की ओर जो कि कुछ इस प्रकार है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर जो कहता है कि एक ट्राइंगल है having a perimeter of 40 centimetre, यदि एक साइड 11 सेंटीमीटर है तो ट्रायंगल का एरिया क्या होगा। आपको पता है दोस्तों यहाँ पर जो ट्रायंगल बोला है, एक स्केलन ट्रायंगल बोला है जिसकी तीनों साइड जो है वो अनइक्वल होती है। ये कोई साइड ए है, ये कोई साइड सी है, ये कोई साइड बी है, तीनों आपस में जो है डिफरेंट होंगी, कोई भी इक्वल नहीं होगी। और बोला उसका जो पैरीमीटर है वो 40 सेंटीमीटर है। यदि एक साइड, कोई भी एक साइड में 11 मान लेता हूँ, लेट सपोज मैं ये वाली साइड 11 सेंटीमीटर मान लेता हूँ, तो यानी कि भाई टोटल पेरीमीटर जो है वो 40 दे रखा है क्वेश्चन में। बोले तो A plus B plus C का जो वैल्यू है वो 40 सेंटीमीटर के बराबर है, और क्वेश्चन में बोला है कि एक साइड 11 सेंटीमीटर है, तो यदि मैं बी साइड छुपा लूँ तो ए और सी का जो हमारे पास मान आएगा, यानी कि दोनों साइडों का जो जोड़ आएगा वो 40 में से 11 घटाने का ही तो आएगा। भाई 40 में से 11 घटाऊंगा तभी तो दोनों की साइड पता लगेगी, तो 29 जो है यहाँ पर आएगा। और क्वेश्चन में जो है एक और बात हम जो यहाँ पर बोलने चाहूंगा कि भाई क्वेश्चन में एक और बात बोली हुई है कि दो साइडों का जो, माफ कीजिएगा मैंने लिखी नहीं है बट मैं लिख देता हूँ चलो, कि जो डिफरेंस है दो साइडों का, difference of two sides is three centimetre, और भाई जो दो साइड हैं उनका डिफरेंस जो वो तीन है। यदि अब इन्हें सॉल्व किया जाए तो हमारे पास ए और सी का वैल्यू आ जाएगा। अब इसे सॉल्व करते हैं, सीधा ऐड करते हैं इनको, तो टू ए का जो वैल्यू है वो हो जाएगा आपका थर्टी टू, और यहाँ से ए का वैल्यू है सिक्सटीन। अब सिक्सटीन को किसी भी एक इक्वेशन में रख दें तो सी का वैल्यू यहाँ पर कितना आ जाएगा, अगर इस इक्वेशन में रख दें तो यहाँ से सी का वैल्यू कितना हो जाएगा, ए सिक्सटीन है, ट्वेंटी नाइन में सिक्सटीन गया, थर्टीन बचा, यानी कि जो सी का वैल्यू है वो थर्टीन है और ए का वैल्यू सिक्सटीन है। बोले तो ये साइड सिक्सटीन, ये साइड आपकी थर्टीन। अब क्वेश्चन में जो हमसे दोस्तों पूछा गया है इसका एरिया। अब स्केलन ट्रायंगल का एरिया निकालने का तो कोई फिक्स फॉर्मूला होता नहीं है, लेकिन हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा है जिसे हम कहते हैं हीरोन्स फॉर्मूला। तो हीरोन्स फॉर्मूला निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है सेमी पेरीमीटर में से हर एक बारी एक एक साइड को लेस करते हुए जाना है। अगर एक एक बार इसको सॉल्व करें, और ये एस क्या है, एस होता है भैया जो भी आपका पेरीमीटर होता है उसका हाफ, तो यानी कि A plus B plus C का आधा, ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी, क्योंकि A plus B plus C का वैल्यू तो चालीस है, तो इसका आधा क्या होगा ट्वेंटी, यानी कि यहां पर हमें जो है ट्वेंटी रखना है। भाई ट्वेंटी में से इलेवन गया, ट्वेंटी में से सिक्सटीन गया, ट्वेंटी में से थर्टीन गया, ये हमारे पास बचता है। तो इसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, बीस में से ग्यारह गया तो नौ बचता है, बीस में से सोलह गया तो चार बचता है, और बीस में से तेरह गया तो सात बचता है। इसका टुकड़ा किया जाए तो मैं लिख सकता हूं यहां पर चार इंटू पांच, ये नौ एज इट इज, ये चार एज इट इज और ये सात एज इट इज। अब देखिए जो, जोड़ा जिसका बाहर निकलता है उसे बाहर निकाल लेते हैं रूट में, चार का जोड़ा बन रहा है, ठीक है, और तीन का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है तीन, नौ का जो स्क्वायर रूट होता है वो तीन, तो चार तिया बारह और अंडर रूट में बच जाएगा सात और पांच यानी कि पैंतीस, तो बारह रूट पैंतीस जो है सेंटीमीटर स्क्वायर आपका एरिया हो जाएगा दोस्तों। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। एक और बार मैं इसको थोड़ा सा बता देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। क्वेश्चन में एक छोटी सी बात है जो मैंने बाद में लिखी है, ये क्वेश्चन का ही पार्ट है। कहता है ट्रायंगल है स्केलन जिसमें पेरीमीटर जो चालीस सेंटीमीटर है, एक साइड ग्यारह सेंटीमीटर की है और दो साइडों का डिफरेंस जो वो तीन सेंटीमीटर है, तो बताऊं उस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा। तो उसी प्रकार पेरीमीटर जो है वो तीनों साइडों का सम होता है, A plus B plus C का वैल्यू जो है चालीस है, और मुझे बोला गया है कि अगर एक साइड ग्यारह है तो बची हुई दो साइडों का जो योग होगा, जो जोड़ होगा, वो उनतीस के बराबर होगा। चालीस में से ग्यारह गया तो उनतीस बचता है।
और बोला है कि दो साइडों का जो डिफरेंस है वो तीन है। मेरे पास दो इक्वेशन आ गई, मैं इसे सॉल्व करूं तो ए की वैल्यू सोलह और सी की वैल्यू तेरह। अब मुझसे पूछा है एरिया पूछा गया तो एरिया निकलेगा जी हीरोन्स फॉर्मूला से। तो हीरोन्स फॉर्मूला ये रहा, एस का मतलब होता है सेमी पेरीमीटर, तो पेरीमीटर का आधा कर दो तो वो सेमी पेरीमीटर होता है। फिर S minus A, S minus B, S minus C, जो भी सेमी पेरीमीटर आया उसमें से एक एक साइड को माइनस कर दो और स्क्वायर रूट में डाल दो। तो final answer will be your twelve root thirty five. Take your time, copy this. भाई बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कहता है कि दो ट्रेन है पी और Q, start from station X and Y, यानी कि ये एक स्टेशन है और ये दूसरा स्टेशन है, दोनों एक दूसरे की ओर चलना शुरू किए। पी और क्यू ट्रेन है, ये यहाँ से चलना शुरू किया और ये यहाँ से चलना शुरू किया। Trains take five hours and four hours three minutes to reach Y and X respectively after they meet. अब वो कह रहा है कि भाई एक स्टेशन जब वो आपस में मिल गई तो मिलने के पॉइंट से जो रिस्पेक्टिवली अलग अलग स्टेशंस हैं वहां तक जो है पहुंचने में उनको जो है पाँच घंटे और चार घंटे तीन मिनट का समय लगा। Let us suppose वो यहाँ मिलते हैं, हमें नहीं पता कहाँ मिले, let us suppose वो यहाँ मिलते हैं, तो यहाँ पर मिलने के बाद ये जो ट्रेन है यहाँ पहुंच गई और ये वाली ट्रेन जो यहाँ पहुंच गई, तो इसको लगा जी पाँच घंटा, इसे लगा चार घंटे तीन मिनट। तो ऐसे केसेस में पूछा गया है दोस्तों कि अगर पहली स्पीड का, पहली ट्रेन का जो स्पीड है वो चौवन किलोमीटर पर आ रहा है तो दूसरे स्पीड का, दूसरे ट्रेन का जो है स्पीड निकालो। तो ऐसा जब कभी भी आपके सामने क्वेश्चन आ जाए दोस्तों, तो एक बात दिमाग में हमेशा अपने रखनी है कि कभी भी मिलने के बाद अगर दोनों स्टेशंस पर पहुंचने के बारे में बात हो तो इसमें एक सटीक फॉर्मूला लगता है, वो ये होता है कि जो पहली स्पीड की ट्रेन, जो ट्रेन की फर्स्ट स्पीड है, speed of first train, speed of first, speed of second, ये हमेशा बराबर होगी भैया जो सेकंड ट्रेन ने टाइम लिया वो अपॉन में जो फर्स्ट ने टाइम लिया वो। इसका एक बहुत सटीक फॉर्मूला है। स्पीड फाइंड आउट करनी है सेकंड की तो ये वाला फॉर्मूला जो है आपका बिल्कुल फिट बैठेगा। ये सिर्फ और सिर्फ कब फिट बैठेगा, जब हमें बोला गया हो कि मिलने के बाद एक ट्रेन इस स्थान पर इतने बजे पहुंची और दूसरी वाली इस इतने बजे पर पहुंची। तो पहले हमें चार घंटा तीन मिनट का जो समय दे रखा है उसे आवर में चेंज करेंगे। मिनट को आवर में चेंज करना तो सिक्सटी से डिवाइड करेंगे, it will be one by twenty. और अब ये मिक्स फ्रैक्शन में है तो इस मिक्स को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो it will be eighty one by twenty hours.
तो स्पीड जो हमें पहली दे रखी है 54, दूसरी को x मान लेते हैं और ये वजह one eighty one upon twenty, और दूसरा का जो टाइम हुआ लगा पाँच घंटे, तो इसी को तो डिवाइड करेगा, यानी कि ये अब इससे ट्वेंटी मल्टीप्लाई क्यों हुआ, तो आप इस बात को ऐसे समझ सकते हैं कि एटी वन अपॉन ट्वेंटी था, अपॉन में फाइव था, तो ये जब घूमेगा रेसिप्रोकल होगा तो ये क्या बनेगा, eighty one upon twenty into five, that is why यहाँ पर ट्वेंटी इंटू फाइव लिखा गया। तो अब इसे सॉल्व किया जाए दोस्तों, तो 81 का जो स्क्वायर रूट बनता है वो 9 बनता है और 20 इंटू फाइव हंड्रेड, हंड्रेड का जो स्क्वायर रूट होता है वो 10 होता है। अब इसे सॉल्व करें तो nine one are nine and nine six are fifty four, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से 60 किलोमीटर पर आवर आती है। I hope यहाँ तक कोई परेशानी नहीं होगी। You can take your time, copy this. बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर जो कहता है the ratio of present ages of two boys is five is to seven and four years the after four years the ratio will become seven is to nine. What will be the ratio of ages after 14 years? चलो दोस्तों देखेंगे इसे। मैंने कहा जैसा डाटा वैसी अप्रोच, तो ये क्वेश्चन रेशियो प्रोपोर्शन से हो जाएगा दोस्तों। उसने कहा कि दो दोस्त हैं ए और बी, और जो रेशियो है वो पहले उनकी एजेस का रेशियो है फाइव इज टू सेवन और बाद में जो रेशियो हो गया वो हो गया सेवन इज टू नाइन। अब देखेंगे कि दोस्तों पाँच से सात हुआ तो दो का बदलाव भी दो का बदलाव, क्योंकि कंपैरिजन तो तभी हो सकता है ना जब रेशियो सेम हो। ये आ क्यों रहा है, यानी कि ये जो डिफरेंस आया है दो साल का, ये आया इन चार साल की वजह से। भाई चार साल एज आगे बढ़ी है तभी तो डिफरेंस आया होगा, यानी कि ये जो दो रेशियो का दो यूनिट का जो वैल्यू है ये चार साल के बराबर है। यहां से एक यूनिट का वैल्यू जो है वो दो साल आ जाएगा। अगर एक यूनिट का वैल्यू दो साल है तो भाई ये जो रहा होगा दस साल का रहा होगा प्रेजेंटली, और ये रहा होगा फोर्टीन ईयर्स का। लेकिन हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या है कि what will be the ratio of ages after fourteen years, चौदह साल बाद इनकी एज का जो है वो रेशियो कितना होगा। भाई आज दस साल है, चौदह साल और बिता लेगा तो बन जाएगी चौबीस साल उम्र। आज चौदह साल है एज, एक और बार चौदह साल बिता लेगा तो बन जाएगी जी अट्ठाईस साल एज। दोनों का रेशियो पूछा है, अगर इसे फोर से कैंसिल आउट करें तो four six are and four seven are, तो यानी कि रेशियो जो होगा रिक्वायर्ड वो होगा सिक्स इज टू सेवन का, और यही हमारा आंसर होगा दोस्तों। मैंने कहा था जैसा डाटा वैसी अप्रोच, इसे हम नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हैं कि भाई इसके साथ एक्स मान लूं, इसके साथ एक्स मान लूं, दोनों में चार चार जोड़ूं तब जाके जो रेशियो वो सेवन इज टू नाइन बनेगा, फिर इसे सॉल्व करूं, वो काफी लंबा मेथड है। तो जैसा डाटा वैसी अप्रोच और आंसर हमारे सामने है। Take your time.
बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कुछ इस प्रकार है। कहता है कि भाई due to 20% rise in the price of a sugar a man able to purchase 3 K G less sugar for rupees 120। कहता है अगर चीनी की प्राइस में 20% की वृद्धि हो गई तो कोई बंदा 3 किलो चीनी कम खरीद रहा है 120 रुपए में। अब आपको पता है चीज़ों का दाम बढ़ता है तो हम सामान कम खरीदते हैं, चीज़ों का दाम घटता है तो हम सामान ज़्यादा खरीदते हैं। तो वो कहता है कि बढ़ा हुआ दाम बताएँ चीनी का। अब देखो बढ़ा हुआ दाम तो हम तब बताएँ ना जब पुराना दाम पता हो। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए मैंने कहा जैसा डाटा वैसी अप्रोच। ऐसे क्वेश्चंस के लिए हमारे पास जो है एक फिक्स्ड फॉर्मूला होता है। वो फॉर्मूला कुछ इस प्रकार होता है कि भाई जो भी प्राइस है, जो भी प्राइस है उसकी मल्टीप्लाई कर दो आप जो भी इंक्रीज या डिक्रीज क्वेश्चन में दे रखा है, प्राइस इंक्रीज या डिक्रीज प्राइस जो भी दे रखा है, फिर उसे आप 100 से डिवाइड कर मल्टीप्लाई करेंगे उतनी क्वांटिटी से जितनी क्वांटिटी क्वेश्चन में बोली गई है, तो इंक्रीज या डिक्रीज क्वांटिटी, और आपका नया प्राइस आ जाएगा। ये फॉर्मूला होता है दोस्तों न्यू प्राइस निकालने का। ये एक फिक्स फॉर्मूला है जो इस टाइप के क्वेश्चंस में चलता है। वरना इसे ऐसे भी कर सकते हैं कि 20% वृद्धि हुई है, भाई पहले 100 था तो बढ़ के 120 हो गया होगा, अब खर्चा उतना ही रखना है, खर्चा समान रखना है, भाई खर्चा पहले भी 100 था अब भी 100 ही रखना है, लेकिन 120 रुपए में वो 3 किलो चीनी कम खरीद पा रहा है, तो वो उस तरीके से भी कर सकते हैं। लेकिन मैंने कहा कि कुछ चीज़ों पे जो फिक्स फॉर्मूले चलते हैं तो हम उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। तो प्राइस था भाई 120, इतनी की तो लागत मूल्य था, तो इंक्रीज कितना हो रहा है, 20% की इंक्रीज हो रहा है, परसेंटेज का नीचे 100 आ गया, और भाई जो इंक्रीज और डिक्रीज क्वांटिटी है वो कितना है यहाँ पर है। अब सॉल्व करना रह जाता है भाई। अब इसे सॉल्व करेंगे तो एक जीरो से एक जीरो गया, इस जीरो से ये जीरो गया, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, तो आठ रुपए पर के जी जो है आपका नया प्राइस आ जाएगा। I hope आपको इतनी बात समझ में आएगी दोस्तों, कोई भारी क्वेश्चन नहीं था। वही कि भाई जो भी लागत मूल्य है वो यहाँ पर जितना इंक्रीज या डिक्रीज पर प्राइस बोला क्वेश्चन में वो डिवाइड कर देंगे। अब यहाँ पर परसेंटेज में क्वेश्चन है तो ये परसेंटेज है, ये वाला सौ परसेंटेज का है, और जितना सामान कम खरीदा या ज्यादा खरीदा गया है उसकी क्वांटिटी सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, बाकी तो फिर कैलकुलेशन बच जाती है, वो आप बड़े अच्छे लोग हैं, आप बड़े आराम से कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बढ़ते हैं अपने आख-, आखिरी क्वेश्चन की ओर, जो कहता है if a trader marks an article for rupees sorry 60% more than CP and allows a discount of 30%, what is the profit percent? Again a very simple question दोस्तों। कहता है कि एक ट्रेडर है उसने कोई सामान 100 यूनिट में खरीदा होगा और उसने जो मार्क किया है प्राइस वो 60 परसेंट ज़्यादा किया है सीपी से। तो भाई 100 का जो 60 परसेंट होता है वो 60 यूनिट होता है और सीपी में जुड़ जाएगा तो 160 यूनिट पे जो है उसने मार्क्ड प्राइस किया होगा। फिर उसने कहा है कि वो सामान को बेचता है 30 प्रतिशत डिस्काउंट देने के बाद। तो अगर यहाँ से मैं इसका सेलिंग प्राइस निकालूं, सेलिंग प्राइस निकालना होगा भाई तभी प्रॉफिट या लॉस का पता चलेगा। तो उससे पहले मुझे एक्चुअल डिस्काउंट पता करना होगा, एक्चुअल डिस्काउंट पता करना होगा। तो 160 का 30 परसेंट जो है मैं ऐसे सॉल्व कर लूंगा दोस्तों, तो सोलह तिया अड़तालीस रुपये, यानी कि जब मैं इसे छूट दूंगा तो 160 में अड़तालीस रुपए की छूट दूंगा, तो बेचूंगा कितने में, एक सौ बारह रुपए में। भाई कोई चीज खरीदी सौ में, बेची एक सौ बारह में, तो प्रॉफिट कितने का हुआ? प्रॉफिट हुआ जी बारह रुपए का। कितने पर जी? सौ रुपए पे। तो परसेंटेज में कितना, तो ये हुआ जी हमारा बारह परसेंट प्रॉफिट। यही क्वेश्चन में पूछा गया था। I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई दोस्तों। ये थे वो क्वेश्चन जो 6 दिसंबर 2017 के दिल्ली पुलिस के पेपर में 2nd Shift में पूछे गए थे। अगली बार हम जो है एक और, अ, उन्हीं मैथ्स के कुछ 15 क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे और उसमें डिस्कस करेंगे कि उन क्वेश्चंस पर क्या अप्रोच रखनी है। आपको मैं एक छोटी सी बात बता दूं दोस्तों, दिल्ली पुलिस जो है अपने मैथ सेक्शन में 15 क्वेश्चन जो है वो देता है। उन 15 के अंदर क्वेश्चंस का लेवल आप देख सकते हो, कोई ज़्यादा भारी लेवल नहीं दे रहा है कि एक हवा बनाया हुआ है कि मैथ मैथ मैथ। अरे भैया मैथ्स किसी का कमज़ोर नहीं होता, केवल प्रैक्टिस की बात होती है। तो आपने भी देखा कि भाई जितने भी क्वेश्चंस का लेवल था वो कैसे धीरे से लेवल बढ़ता गया। तो दिल्ली पुलिस जो है अपना लेवल धीरे धीरे बढ़ाती जा रही है, क्योंकि अब एसएससी के हाथ में आ गई दिल्ली पुलिस, पेपर वो ले रही है, तो वो जो लेवल एक अच्छा लेवल बनाकर दे रही है। तो बात करेंगे फिर नेक्स्ट टाइम जो है अपने आने वाले अगले 15 क्वेश्चन होगी। टिल then सत्यमेव जयते दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।